नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल VR ASTROLOGY में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे शुक्र ग्रह की। शुक्र ग्रह को शुभ ग्रहों में से एक माना जाता है। यदि यह ग्रह मजबूत हो तो व्यक्ति को जीवन में तमाम सुख सुविधाएं, धन संपत्ति, भोग विलासिता मिलती है। ऐसे व्यक्ति में सौंदर्य की भी कोई कमी नहीं होती। उसे संतान सुख मिलता है, वैवाहिक सुख बहुत ही अच्छे स्तर का मिलता है। एक लग्जीरियस लाइफ शुक्र ग्रह वाला व्यक्ति जीवन में पाता है। तो दोस्तों, आप अपनी कुंडली खोलिए और देखिए शुक्र की क्या स्थिति है। अगर कुंडली में शुक्र मजबूत है तो आपको जीवन में तमाम सुख सुविधाएं मिलती है। तो, तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको देखना है कि आपकी कुंडली में शुक्र किस भाव में बैठा हुआ है। अगर किसी जातक की कुंडली में शुक्र केंद्र के स्थानों में या फिर द्वादश स्थान में अपनी राशि वृषभ या तुला में बैठा है या फिर उच्च राशि मीन में बैठा है तो ये बहुत अच्छी स्थिति है। क्योंकि दोस्तों, केंद्र के स्थानों में शुक्र अपनी राशि या उच्च राशि में बैठकर पंच महापुरुष योग में से एक मालव्य योग का निर्माण करता है और द्वादश स्थान में भी शुक्र को बहुत ही शुभ माना जाता है। अगर इन पांचों में से किसी भी भाव में शुक्र बैठा है तो ये बहुत अच्छी स्थिति है। इसके बाद दोस्तों आपको देखना है कि शुक्र किस नक्षत्र में बैठा हुआ है। अगर दोस्तों शुक्र अश्विनी नक्षत्र, कृतिका नक्षत्र, पुष्य नक्षत्र, स्वाति नक्षत्र या फिर रेवती नक्षत्र, इन पांचों में से किसी नक्षत्र में बैठा है तो ये मान लीजिए कि ये सोने पे सुहागा वाली स्थिति है। ऐसी स्थिति होने पर ऐसे जातक के जीवन में किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं होती। ऐसा व्यक्ति जीवन में तमाम सुख सुविधाओं को प्राप्त करता है। शुक्र की कृपा उसके जीवन में उसे सभी सुख सुविधाएं दिलाती है। ऐसे व्यक्ति जीवन में करोड़पति या अरबपति भी बन सकते हैं। अगर दोस्तों ऐसी स्थिति आपकी कुंडली में घटित हो रही है तो ये मान के चलिए कि आप जीवन में ज़रूर धनवान बनेंगे। एक ना एक दिन आपके पास ज़रूर पैसा आएगा और आप जीवन में तमाम सुख सुविधाओं का उपभोग करेंगे। तो देखिए दोस्तों, आप भी अपनी कुंडली में ऐसी स्थिति देख सकते हैं। अगर ऐसी स्थिति आपकी कुंडली में दिखाई दे रही है तो मान के चलिए ये बहुत ही शुभ स्थिति है। ऐसे में शुक्र बहुत ही मजबूत हो जाएंगे और आपको जीवन में तमाम सुख सुविधाओं से संपन्न करवा देंगे।